ठीक है, कल से करूँगा, बस यही शब्द आपको कभी कामयाब नहीं होने देगा, अगर हालात पर तुम्हारी पकड सही है, तो यकीन मानो ये जहर उगलने वाले भी तुम्हारा कुछ नहीं बेगार सकते हैं, मैं जानता हूँ कि मैं कुछ तो हूँ, क्योंकि उपर वाला को पूरी दुनिया उसके साथ होती है, भगवान कहते हैं, मैं वहीं रहूंगा, जहां हर कोई तुझे छोड़ कर जाएगा, जो बोगे वहीं पाएगा, तेरा किया ही आगे जाएगा, जो अच्छा लगे उसे ग्रहन करो, और जो बुरा लगे उसका त्याग करो, फिर चाहे वविचार हो, कर्म हो या मनुश्य, जीना है तो कर्ण की तरह जीओ, जिसका भी साथ दो खुले आम दो, विरोधी कहलाओगे धोखे बाज नहीं, अकेलापन कोई कष्ट नहीं, बलकि एक अवसर है, बिना रुकावट के एक दिशा में सदैव बढ़ते रहना, चमतकार उन आठ बातें हमेशा याद रखे, अकेले रहने से कभी न डरे, पिछली बातों को ज्यादा याद ना करे, परिणामों के जल्दी आने की उम्मीद ना करे, सारी दुनिया की जिम्मेदारी आप पर नहीं है, ये समझ ले, सभी को खुश रखने की कोशिश ना करे, दूसरों क अपनी भावनाओं के साथ खिलवाड ना करने दे, उन चीजों पर वक्त जाया ना करे, जो आपके नियंतरन में नहीं है, और सिर्फ अपने माँ बाप के सपनों के लिए महनत करे, दूसरों के सपनों के लिए नहीं, जिन चार लोगों में बैठ कर आप दूसरों की बुरा अपने बीते कल को यह अधिकार कभी मत देना कि वो तुम्हारे आने वाले कल को नियंतरित करना प्रारंब कर दे, इंसान चाहे कितने भी खेल खेले, पर एक दिन सच सामने जरूर आता है, क्योंकि असली खेल तो उपर वाला ही खेलता है, जब भविश्य धुंदला पढ़ प्रभु श्री राम ने भी अपने घर में विरोध सहा, श्री कृष्ण ने भी समाज में बहुत कुछ सहा, ये आपके साथ भी होगा, पर इस से उपर उठोगे तो ही कुछ नाम बनेगा, किसी के साथ कुछ गलत करने के बाद अपनी बारी का इंतजार जरूर करे, क्योंकि प्रभु श्री के समय के पास हर किसी के कर्मों का हिसाब है, आपकी सारी परिशानिया उस दिन खत्म हो जाएगी, जिस दिन आपको ये विश्वास हो जाएगा, कि हर काम इश्वर की मर्जी से होता है, पुराने साल का बीत जाना और नए साल का आना हमें यह सिखाता है, कि जीवन में कुछ भी स्थाई नहीं है, अगर आज दुख का समय चल रहा है, तो कल सुख आएगा ही आएगा, दूसरों पर निर्भर रहने वाले लोग कभी खुश नहीं रह पाते, इसलिए इस लायक बनिये की अपनी इच्छाओं को आप स्वयम पूरा कर सके, सम्मान समय और स्थितिका होता है, पर अक्सर इनसान उसे अपना समझ लेता है, इश्वर की शरण में निस्वार्थ भाव से जाए, क्योंकि आपको क्या चाहिए, यह उन्हें पता है, अपने बुरे समय में भगवान और समय पर विश्वास रखें, क्योंकि समय कोईले को भी हीरा बना देता है, और भगवान रंक को भी राजा, मनुष्य को इस संसार में जो कुछ भी मिला है, उसमें उसे खुश रहना चाहिए, जो नहीं मिला, उसके लिए दुखी नहीं होना चाहिए, जैसे जैसे आयू बढ़ती है, आपको यह एहसास होने लगता है, कि आपने व्यर बनानी को ठुकराओ मत, अच्छे को जाने मत दो, और बुरे को अपनाओ मत, बात अच्छी लगे तो कमेंट में लिखे राधे राधे, अकेले बैठ कर खुद से एक सवाल करो, कि आपके मरने के बाद कितने लोगों को फर्क पड़ेगा, जिन लोगों को फर्क पड़ेगा तो अधिक ध्यान उस चीज पर दें, जो आपके पास है, उस पर नहीं, जो दूसरों के पास है। पूरी तरह तूट चुके हो, तो यकीन मानो, दुनिया में तुम्हें कोई नहीं तोड़ सकता। जीवन में सम्मान वही पाता है, जो दूसरों को सम्मान देता है। इस दुनिया में आप हजारों रिष्टे बनाओ, लेकिन एक रिष्टा ऐसा भी बनाओ, कि जब हजारों आपके खिलाफ हो तो वह अकेला आपके साथ हो भगवान को मंदिर से ज्यादा मनुष्य का हृदय पसंद है क्योंकि मंदिर में इंसान की चलती है और हृदय में सिर्फ भगवान की तकलीफ होने पर जो व्यक्ति सबसे पहले याद आए वो जिन्दगी का सबसे कीमती इंसान होता है याद रखिये जीवन में खाली व्यक्ति ही सबसे ज्यादा दुखी होता है इंसान को जीवन में भूखा पेट, खाली जेब और जूटा प्रेम बहुत कुछ सिखा कर जाता है बस आपका लक्ष सही होना चाहिए क्योंकि काम तो दीमक भी दिन रात करता है पर वो चीजों का निर्मान नहीं बलकि विनाश करता है क्रोध अकेला आता है, मगर हमसे हमारी सारी अच्छाई ले जाता है और सब्र भी अकेला आता है, मगर हमें हमारी सारी अच्छाई दे जाता है आपका कद नहीं, आपकी विनम्रता आपको बड़ा बनाती है जब सर पे बड़ी जिम्मेदारी हो, तो हिसाब से रहना पड़ता है बहुत कुछ सुनना पड़ता है, और बहुत कुछ सहना पड़ता है सिर्फ सोच का ही फर्क होता है, वरना समस्याएं आपको कमजोर नहीं, बल्कि मजबूत बनाती है दुख भोगने वाला आगे चलकर सुखी हो सकता है, परन्तु दुख देने वाला कभी सुखी नहीं हो सकता याद रखना अगर बुरे लोग सिर्फ समझाने से समझ जाते और सुधर जाते, तो बासुरी बजाने वाला कभी महाभारत नहीं होने देता जिसका कोई नहीं होता उसके भगवान होते हैं खूशी और दुख जीवन के सिक्के के दो पहलू है, जिस प्रकार पधजड में पत्ते जड़ जाते हैं और नए पत्ते हर्याली लेकर आते हैं, उसी प्रकार जीवन में दुख आता है, तो उसके बाद सुख भी आता है जीवन एक संघर्ष है और यह टालने योग ये नहीं है, जब विपरीत पर इस्थिती आती है, तो आपको बचना नहीं है, बलकि आपको निश्चित रूप से कुछ उचित मात्रा में संघर्ष करना होगा जो वक्त के साथ साथ अपने आपको बदलता है, वही अपने हिसाब से दुनिया को बदल सकता है, टालने वाले नहीं, कुछ करने वाले दुनिया में आगे बढ़ते हैं, कभी खुशहाल तो कभी उदास होगी, कभी जीत तो कभी हार होगी, यह जिंदगी एक सड़क की तर इन्सान भी अच्छा क्यों न हो, भूल हो ही जाती है। बलकि गहराई मायने रखती है। अभिमान को जाने मत दो, अभिमान तुम्हें उठने नहीं देगा और स्वाभिमान तुम्हें कभी गिरने नहीं देगा। अपना वो है जो किसी के लिए तुम्हें नजर अंदाज न करे। जितना इंतजार वो आपसे करवा रहा है, समय आने पर वो इतना देगा कि संभाल भी नहीं पाओगे। संसार जरूरत के नियम पर चलता है, सरदियों में जिस सूरज का इंतजार होता है, उसी सूरज का गर्मियों में तिरस्कार भी होता है। अतह आपकी कीमत तब होगी, जब आपकी जरूरत होगी। अज्ञानी व्यक्ति स्वयम के लाभ के लिए कार्य करते हैं, जबकि बुद्धिमान व्यक्ति विश्व के कल्यान के लिए कार्य करते हैं। जो व्यक्ति अपनी गलतियों के लिए स्वयम लड़ता है, उसे कोई भी हरा नहीं सकता। हर व्यक्ति के जीवन में कुछ कमी जरू जब शान्ती के सारे मार्ग बंद हो जाए और न्याय ना मिले तो युद्ध करें। हिसाब हमारे कर्म का होगा, धर्म का नहीं। यदि सब कुछ खो कर भी आप में कुछ करने की हिम्मत बाकी है तो समझ लीजिए आपने कुछ खोया ही नहीं। जूट भले ही बलवान क्यों ना हो वह सच को दबा नहीं सकता। जिस मनुष्य के हिर्दय में सच्ची मानवता हो उसकी सोच हमेशा यही होगी कि मुझे मिला हुआ दुख किसी और को ना मिले और मुझे मिला हुआ सुख सब को मिले। दूसरों का भला करने वाले मनुष्य को हमेशा ही कश्ट का सामना करना पड़ता है क्योंकि फल देने वाले व्रिक्ष को हमेशा ही पत्थरों की मार सहनी पड़ती है चुप रहने से बड़ा कोई जवाब नहीं और माफ कर देने से बड़ी कोई सजा नहीं इतना कमजोर मत बनो कि कोई आपको तोड़ सके बलकि इतना मजबूत बनो कि आपको तोड़ने वाला खुद ही तूट जाए सत्य से कमाया हुआ धन हर प्रकार से सुख देता है और छल कपट से कमाया हुआ धन दुख ही दुख देता है युद्ध हो या जीवन सफलता केवल तीन शब्दों से ही प्राप्थ होती है धर्म, थैर्य और साहस विश्वास के बगेर इस दुनिया में कोई भी रिष्टा ज्यादा देर तक नहीं रह सकता अपने विचारों को पवित्र बनाओ क्योंकि व्यक्ति अपने विचारों से ही अनंत काल तक जीवित रहता है आप जो कर रहे हैं उससे अगर आप प्यार करते हो तो आप उसमें जरूर सफल होंगे मित्र गरीब हैं या अमीर यह माइने नहीं रखता बलकि वो बुरे समय में आपको कितना सहारा देता है यह माइने रखता है कुछ पाना है तो खुद पर भरोसा कीजिए क्योंकि सहारे कितने भी सच्चे और अच्छे क्यों ना हो साथ छोड़ ही जाते हैं जिस समय कोई समस्या जन्म लेती है उसके साथ उसका समाधान भी जन्म लेता है आपका मूलय इस तरह नहीं होता कि आप क्या है यह इससे तय होता है कि आप खुद को क्या बनाने की क्षमता रखते हैं कुछ पालेना जीत नहीं और कुछ खो देना हार नहीं केवल समय का प्रभाव है और परिवर्तन समय का स्वभाव है संबंध बड़ी-बड़ी बातें करने से नहीं छोटे-छोटे भाव को समझने से गहरे होते हैं मन अशांत हो तो उसे नियंत्रित करना कठिन है लेकिन इसे अभ्यास से वश में किया जा सकता है बात अच्छी लगे तो कमेंट में लिखे राधे-राधे जब मेहनत करने से भी सपने पूरे ना हो तो रास्ता बदलिये, सिध्धान्त नहीं क्योंकि पेड़ भी हमेशा पत्ते बदलता है, जड़ नहीं एक समझदार व्यक्ती वही है जो दूसरों को देख कर उसकी विशेशता को सीखता है उनसे तुलना और इरशा नहीं करता खुशी के लिए काम करोगे, तो खुशी नहीं मिलेगी लेकिन खुश होकर काम करोगे, तो खुशी जरूर ही मिलेगी जब लोग आपका साथ छोड़ दें, तो समझ लीजिए, आप उसे अकेले करने में ही सक्षम है उस सुख का त्याग कर देना चाहिए, जो किसी के दुख का कारण बनता है जीवन कठिन तब लगता है, जब हम स्वयम में बदलाव करने के बजाए और स्थितियों को बदलने का प्रयास करते हैं जो तुम्हें प्राप्थ है, वहीं तुम्हें पर्याप्थ है जब इनसान की जरूरत बदल जाती है, तब इनसान के बाद करने का तरीका भी बदल जाता है मनुष्य हमेशा अपने भाग्य को कोसता है यह जानते हुए कि भाग्य से उंचा उसका कर्म है और कर्म करना उसके हाथों में है धर्ती पर जिस प्रकार मौसम में बदलाव आता है उसी प्रकार जीवन में भी सुख दुख आता रहता है कमजोर व्यक्ती से दुश्मनी ज्यादा खतरनाक होती है क्योंकि वह उस समय हमला करता है जिसकी आप कल्पना भी नहीं कर सकते हैं हमें अपनी जिन्दगी से जीत ना सीखना चाहिए क्योंकि हम एक दिन मौत से तो हार ही जाएंगे जीवन में हमेशा इंतजार ही नहीं करना चाहिए क्योंकि मेरे दोस्त सही वक्त कभी आता नहीं उसे लाना पड़ता है आपका कठिन समय ही आपको मजबूत बना देता है कोई आपका साथ ना दे तो निराश मत होना क्योंकि परमात्मा से बढ़कर हमारा कोई नहीं होता सरल व्यक्ति के साथ किया गया छल आपकी बरबादी के सभी द्वार खोल देता है चाहे आप कितने ही बड़े शत्रंज के खिलाडी क्यों ना हो मीठा जूट बोलने से अच्छा है कड़वा सच बोला जाए इससे आपको सचे शत्रू जरूर मिलेंगे लेकिन जूटे मित्र नहीं भरोसा और आशीरवाद कभी दिखाई नहीं देते लेकिन असंभव को संभव बना देते है जीवन में कोई भी काम केवल तभी तक कठिन लगता है जब तक उसे करने के लिए आप कदम आगे नहीं बढ़ाते जिसकी फितरत हमेशा बदलने वाली हो वह कभी किसी का नहीं हो सकता चाहे वह समय हो या इंसान दुनिया में कुछ इंसान ऐसे होते हैं जिन्हें आप कितना भी मान सम्मान दो फिर भी वो आपको धोखा ही देंगे क्योंकि आप लोगों की फितरत कभी नहीं बदल सकते जीवन में जो लोग आप से दूर होना चाहते हैं वो लोग सारा दोश हालात पर डाल देते हैं इस जीवन में रुप्यों की कीमत कितनी भी गिर जाए, पर इतनी कभी नहीं गिर सकती जितना इंसान खुद को रुप्यों के लिए गिरा लेता है। अगर जीवन में जंग अपनों से हो, तो हार जाना चाहिए, क्योंकि जिन्दगी में कुछ रिष्टे बहुत अनमोल होते हैं, याद दाश्त का कमजोर होना भी इतनी बुरी बात नहीं, बेचैन रहते हैं वो लोग, जिनें हर बात याद रहती है, यदि आप धर्म करोगे, तो आपको ईश्वर से मांगना पड़ेगा, लेकिन यदि आप कर्म करोगे, तो ईश्वर को खुद आपको देना पड़ेगा, जिन्दगी एक मिनट मैं नहीं बदलती है, पर एक मिनट सोच कर लिया गया फैसला, आपकी पूरी जिन्दगी बदल देता है, दोस्तों, जीज़ें गिनी जा सकती है, यकीनन वह खत्म हो जाती है, कभी कभी हम किसी के लिए इतना भी जरूरी नहीं होते, जितना हम सोच लेते हैं, यदि तुम्हारे अंदर खुद को बदलने की ताकत नहीं है, तो तुम्हारा कोई अधिकार नहीं, कि तुम भगवान को या जब भी तूटो, तो अकेले में तूटना, क्योंकि यह दुनिया तमाशा देखने में माहिर है, जिन्दगी में आगे बढ़ने के लिए कभी कभी पीछे भी हटना पड़ता है, सच्चे इनसान को जूटे इनसान से अकसर ज्यादा सफाई देनी करती है, दुनिया की सबसे सस्ती चीज है सला, एक से मांगो तो हजार मिल जाएगी, और दुनिया की सबसे महंगी चीज है मदद, हजार से मांगो तो कोई एक देता है, बड़ी दुख की बात है, इस दुनिया में कोई किसी का हम दर्द नहीं होता, लाश को शमशान में रख कर अपने ही लोग पूछ गलती बेशक भूल जाओ, लेकिन सबक हमेशा याद रखो, जो इनसान हार के डर से कभी आगे नहीं बढ़ता, वो इनसान जिन्दगी में कभी कामयाब नहीं हो सकता, अगर नियत अच्छी हो, तो नसीब कभी बुरा नहीं हो सकता, जो रिष्टा कम और गुरूर ज्यादा रखें, ऐसे लोगों को दिल से दूर ही रखो, पहाड चढ़ने वाला व्यक्ति जुक कर चलता है, और उतरने वाला व्यक्ति अकड कर चलता है, इसलिए कोई अगर जुक कर चल रहा हो, तो मतलब है कि वह उचाई पर जा रहा है, और कोई अगर अकड कर चल रहा है, तो मतल प्रतिभा जरूर होती है, लेकिन अक्सर लोग इसे दूसरे जैसा बनने में नश्ट कर देते हैं, मरने वाले पर रोने वाले हजारों मिल जाएंगे, मगर जो जिन्दा है उसे समझाने वाला एक भी नहीं मिलता, खूबसूरत चेहरा भी बूढ़ा हो जाता है, ताकतवर जि है कि लोग आपके बारे में अच्छा सुनने पर शक करते हैं और ज़रा सा बुरा सुनने पर तुरंत यकीन कर लेते हैं, जिन चार लोगों में बैठ कर आप दूसरों की बुराई करते हैं, यकीन मानिये, आपके जाते ही वहां आपकी बाते होना शुरू हो जाएंगे, असंभव की सीमा जानने का केवल एक ही तरीका है असंभव से आगे निकल जाना। संसार में कोई भी मनुष्य सर्वगुण संपन्न नहीं होता। इसलिए कुछ कम्यों को नजर अंदाज करके रिष्टे बनाई रखिए। वरना जिसको सहना आता है उसको कहना भी आता है। गलती नियम की नहीं होती कि वो कड़वा है। खुदगर्जी जीब की है कि उसे मीठा पसंद है। जब भी जीवन में मुश्किल की घड़ी आती है तो कायर पीछे हट जाता है और मेहनती डट जाता है। नियत और सोच अच कुछ लोग अपनी अकड की वजह से कीमती रिष्टे खो देते हैं और कुछ लोग रिष्टे बचाते बचाते अपनी कद्र खो देते हैं। किसी को कुछ कहने से पहले एक बार ये जरूर सोच लेना चाहिए कि अगर वही शब्द कोई आप से कहे तो आपको कैसा लगेगा। साक नहीं उड़ाना चाहिए क्योंकि समय बदलता रहता है, समय के साथ कर्म बदलते रहते हैं और कर्मों से भाग्य बदलता रहता है, समय में इतनी ताकत होती है कि बह किसी की भी किस्मत कभी भी पलट देता है। करे तो अर्थ वरना सब व्यर्थ। कभी-कभी मन को मना लेना ही बहतर होता है, हर जिद हमें खुशी नहीं देती, मन बड़ा तो सब बड़ा। जो दान कर्तव्य समझ कर बिना किसी शक के किसी जरूरत मंद को दिया जाए, वही सच्चा दान है। जब कल का दिन देखा ही नहीं, तो आज का दिन क्यों खोए? जिस घड़ी में हंस सकते हैं, उस घड़ी में कल के लिए क्यों रोए? जब आपका होना और ना होना बराबर हो जाए, तब आपका ना होना ही बहतर है। मौन रहकर ही आप जान सकते हैं कि आप कौन हैं, उस इंसान को कभी नजर अंदाज ना करो, जो आपसे बेहत प्यार करता है, आपकी देखभाल करता है और आपको याद करता है। इंसान क्या है? बस परिस्थितियों से बना हुआ एक पुतला है। अगर किसी को आप अच्छे नहीं लगते, तो उसके सामने अच्छे बनो भी मत। क्योंकि उससे ज्यादा आपको पता है कि आप कितने सही हो। प्रेरणा का सबसे बड़ा स्रोत आपके अपने विचार है इसलिए बड़ा सोचें और खुद को जीतने के लिए हमेशा प्रेरित करें। आप खुश हो, ये अच्छी बात है। लेकिन आपकी वजह से कोई खुश है, ये सबसे अच्छी बात है। वक्त अच्छे अच्छो को जुका देता है और वक्त सभी का आता है। मदद करने के लिए धनी होना जरूरी नहीं, सिर्फ मदद करने का इरादा होना चाहिए। नियत अच्छी हो तो नसीब कभी बुरा नहीं होता। जब तक आप ड़ते रहेंगे, तब तक आपकी जिन् और कल आसान। इश्वर सिर्फ दिशा दिखा सकते हैं, उस पर चलना हमारा काम है। अगर वास्तव में तुम चलना ही नहीं चाहते, तो फिर तुम्हारा इश्वर को दोश देना व्यर्थ है। आपका परिवार कितना अमीर है ये मायने नहीं रखता। सिर्फ यही मायने जीवन में किसी को प्रेम देना सबसे बड़ा उपहार है और किसी का प्रेम पाना सबसे बड़ा सम्मान। दुनिया की हकीकत यही है कि सचे इनसान को हमेशा जूठे इनसान से ज्यादा सफाई देनी पड़ती है। शानदार रिष्टे चाहिए तो उन्हें गहराई से लेकिन वह उसको बुझाने के लिए काफी है। उनके वफादार और कर्जदार रहिए जो आपके लिए अपना वक्त देते हैं। वक्त बड़ा अजीब होता है। इसके साथ चलो तो किसमत बदल देता है। और ना चलो तो किसमत ही बदल देता है। संसार में हर इंसान का परिवर्तन निश्चित है, किसी का हिर्दय परिवर्तित होगा तो किसी का समय, यहां रुलाता तो हर कोई है, लेकिन जो आपके लिए रो पड़े, उसे अपनी जिन्दगी से कभी अलग मत करना। परिवर्तन से लोगों पर ईश्वर की कृपा हमेशा बनी रहती है, किसी पर आप इतना भी निर्भर मत बनिये कि अगर वह चले जाए, तो आप बुरी तरह तूट जाए, यह एक निश्चित बात है कि आप काम खत्म नहीं कर सकते, अगर आप काम को शुरू ही नहीं करेंगे काम्याब होने के लिए अकेले ही आगे बढ़ना पड़ता है, लोग तो पीछे तब आते हैं जब आप काम्याब होने लगते हैं, जिन्दगी बहुत छोटी है, जो हमसे अच्छा व्यवहार करते हैं, उन्हें धन्यवाद कहो, और जो हमसे अच्छा व्यवहार नहीं करते, उन्हें मुस्कुरा कर माफ कर दो अगर बुरी मानसिक्ता वाले लोग सिर्फ समझाने से हर बात को समझ जाते तो श्री कृष्ण कभी भी महाभारत नहीं होने देते रोने से इंसान कमजोर बनता है, ये गलत है बलकि रो रोकर टूटा हुआ इंसान ही सबसे मजबूत बनता है बिना मतलब के कोई भी आपको इज़त नहीं देगा इसलिए खुद को इतना सफल बनाओ कि बिना मतलब के भी लोग आपकी इज़त करे हर किसी को अच्छा समझना छोड़ दो क्योंकि अंदर से लोग वो नहीं होते जो उपर से दिखाई देते हैं अच्छे विचारों से इतना व्यस्त हो जाओ कि गलत विचार आपको छूब ही ना पाए इश्वर तब खुश होते हैं जब वह देखते हैं कि दुखों के बावजूद भी इंसान उस पर विश्वास रख रहा है और यकीन मानिये वो आपके हर विश्वास की कीमत समय आने पर जरूर देते हैं अगर आप दुख पर ध्यान देंगे तो हमेशा दुखी रहेंगे और सुख पर ध्यान देंगे तो सुखी रहेंगे आप जिस चीज पर ध्यान देंगे वह चीज सक्रिय हो जाएंगी और आपके जीवन में तुरंत प्रवेश करना शुरू कर देगी यही कुदरत का नियम है खुशियों का कोई तय रास्ता नहीं होता हर इंसान को अपने लिए खुद ही रास्ता बनाना होता है यह बात जिसने जान ली समझो खुशियों ने उसका पता लिख लिया संभव ना हो तो साफ मना कर दें पर किसी को अपने लिए इंतजार ना करवाएं चिंता मत करो क्योंकि जिसने तुम्हें इस दुनिया में भेजा है उसे आपकी ज्यादा चिंता है जब आपका होना और ना होना बराबर हो जाए तब आपका ना होना ही बहतर है जिन्दगी की सबसे अच्छी और खराब बात यही है कि ये हमेशा नहीं रहने वाली ये एक उम्र के बाद हम सभी को समझ में आने लगता है कि दिन अच्छे हो या खराब दोनों बीत जाते हैं कभी उसको नजर अंदाज ना करो जो तुम्हारी बहुत परवाह करता हो वरना किसी दिन तुम्हें एहसास होगा कि पत्थर जमा करते करते तुमने हीरा गवा दिया जीवन में परेशानियां चाहे जितनी भी हो चिंता करने से और ज्यादा होती है और खामोश होने से बिलकुल कम सब्र करने से खत्म हो जाती है तथा परमात्मा का शुक्रिया अदा करने से खुशियों में बदल जाती है चाहे कोई भी व्यक्ति कितना भी बुरा हो, उसमें कोई ना कोई गुण अवश्य होता है मधुमक्खी बनकर गुरु रूपी मिठास एकत्रित करते रहिए जरूरत नहीं कि मीठा खिला कर ही मुह मीठा किया जाए क्यों ना मीठे शब्द बोलकर किसी के जीवन में मिठास खोली जाए तो दोस्तों यह वीडियो यहीं पर समाप्थ होती है आशा करते हैं कि आपने इस वीडियो से बहुत कुछ सीखा होगा मिलते हैं एक नई वीडियो के माध्यम से तब तक के लिए अपना खयाल रखियेगा जय श्री कृष्णा